मेरी रब से एक गुजारिश है, छोटी सी लगानी एक सिफारिश है, रहे जीवन भर खुश मेरे पापा, बस इतनी सी मेरी ख्वाहिश है। इसी प्रार्थना के साथ मैं आज के वीडियो को स्टार्ट कर रही हूँ। तो happy Father's Day to all of you.
Hello friends, good morning, welcome back to my channel. मैं हूं Aarju और आज है दो दो बहुत ही इम्पोर्टेंट डे। फर्स्ट तो सबसे पहले happy Father's Day to all of you and happy International Yoga Day. तो आप आज कैसे मना रहे हैं अपने अपने घरों में? I hope बहुत अच्छे से मना रहे होंगे। और अभी जो लॉकडाउन वाला पीरियड है, कोरोना वायरस वाला पीरियड है, बाहर तो जा नहीं सकते हैं, तो हम कोई भी ओकेज़न को बहुत ही स्पेशल ढंग से अपने घर में मनाने की कोशिश करते हैं। तो I hope आप लोग भी अपने घरों में स्वस्थ रहने के लिए, जैसे कि हम जानते हैं हेल्थ is wealth, अपने घरों में yoga कर रहे होंगे, अपने पापा के साथ बहुत ही अच्छे से हंसी खुशी सेलिब्रेट कर रहे होंगे father'sDay. तो happy Father's Day to all of you and happy International Yoga Day. तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आज मैं आपके साथ क्या-क्या शेयर करने वाली हूँ, एक बार मैं आपके साथ समरी शेयर कर रही हूँ। तो जब सबसे पहले ऐसा पता है कि आज International Yoga Day है, तो मैंने, अ, दो तीन दिन पहले ऑर्डर किया था और वो दो तीन दिन, अ, सॉरी मतलब दो तीन दिन पहले आ चुका है। मैंने पीहू के लिए एरोबिक्स मैट कैसा होता है आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तो एरोबिक्स के लिए जो, अ, मैट की ज़रूरत होती है एक्सरसाइज करने के लिए, तो मैं घर पे ही, अ, मतलब, अ, मंगवाई थी, ऑर्डर किया था। तो लेकिन थोड़ा छोटा है, एक साइज़ एक और मंगाना पड़ेगा जितना मंगवाया है मैंने, तो फिर ये बहुत बड़ा मैट बन जाएगा, तो मैं उसको भी मंगवाऊंगी। लेकिन अभी फ़िलहाल जो है मैं आपके साथ unboxing शेयर करूंगी उसकी, कि आपके साथ शेयर करूंगी कि एरोबिक्स की मैट कैसी होती है। उसके बाद मैं आपके साथ शेयर करूंगी मेरे बच्चों ने अपने पापा के लिए क्या-क्या लिखा अपने कार्ड पे। तो इसी तरीके से बच्चे को बिल्कुल भी आप गाइड ना करें। ये सब दिन जो होते हैं ना स्पेशल इसलिए होते हैं कि हम अपने दिल की बात को जो डे टू डे लाइफ में नहीं बोल पाते हैं, तो बच्चे इस माध्यम से अपने पापा को कुछ कहना चाहते हैं तो वो कह सकते हैं। तो एक मैसेज देने वाला डे बोल सकते हैं। father'sDay क्या है कि स्पेशल इसलिए है आज कि हम अपने मन की बात को अपने पापा के पास शेयर करते हैं, है ना। तो मेरे बच्चों ने भी शेयर किया कुछ बातों को, आप ज़रूर देखिएगा कि उनके मन में क्या चलता है। उसके बाद हम लोगों ने थोड़ा-थोड़ा yoga भी किया है, वो भी मैं शेयर करूंगी। तो चलिए विदाउट एनी डिले मैं वीडियो को स्टार्ट करती हूँ, आप एंजॉय करिए वीडियो को।
आज से मैंने दोनों बच्चों को सूर्य नमस्कार करने के लिए प्रेरित किया है, तो प्लीज़ इग्नोर कीजिएगा, बहुत परफेक्टली नहीं हो पा रहा है, तो पहली बार है, धीरे धीरे अभ्यास करते करते दोनों कर लेंगे। तो आज से मैंने ये शुरू किया। yoga को अपने बच्चों के लाइफ में ज़रूर शामिल करें, उनको हैबिट ज़रूर दें। तो बच्चे बड़ों को ही कॉपी करते हैं, तो यदि आप रूटीन में इस तरीके से योगाभ्यास करते हैं तो आपके बच्चे डेफिनेटली तो yoga को अपने लाइफ में शामिल करें अपने बच्चों के साथ। और आज हमने International Yoga Day इसी तरीके से मनाया। सूर्य नमस्कार प्रा के प्रारंभ के साथ अपने बच्चों को हमने कहा कि आज से आपको ये करना है। अब आती है father'sDay की बारी। तो देखिए मेरे बच्चों ने, मैंने सुबह सुबह ही बताया कि आज father'sDay भी है, तो उसने फटाक से ये लिखा है, ये अंकु ने बनाया है। और ये देखिए बहुत ही अच्छे अच्छे वर्ड लिखे हैं, father is my super hero. और ये देखिए लिखा है some time you are angry but always live in my heart. आपको पता है अपने बच्चों को बिल्कुल गाइड ना करें आप इस मामले में जब कार्ड वगैरह बनाते हो, चूँकि बच्चे अपने मन की बात को शामिल करते हैं और आप यदि गाइड कर देते तो आप अच्छे अच्छे वर्ड ही उनको बताएंगे। तो बिल्कुल मैं छोड़ देती हूँ, मैं इस मामले में बिल्कुल भी उनको गाइड नहीं करती हूँ। उनके मन में जो होता है वो लिखते हैं। तो अंकु जैसे लिखा कि पापा आप तो कभी-कभी गुस्सा करते हैं, बट मैं ऑलवेज आपको अपने दिल में रखता हूँ। इस तरीके से पीहू ने भी लिखा है ईस्ट एंड वेस्ट, पापा is the best, ऐसे करके उसने बहुत कुछ लिखा, तो बहुत अच्छा लगता है, बेस्ट गिफ्ट एवर। मैं आपको पहले ही शेयर कर चुकी हूँ कि यहाँ पे मैं पीहू की एरोबिक्स करने के लिए मैट मंगवाया ऑनलाइन, तो उसी को मैं हम लोग unboxing कर रहे हैं और आपके साथ शेयर कर रही हूँ। हम लोग को बिल्कुल आइडिया नहीं था वो किस तरीके का होता है, बस हमने स्कूल में देखा था। और ये देखिए इस तरीके से फिट हो जाता है, आप चाहें तो जितना बड़ा इसमें ऐड करके और इसको इस तरीके से फोल्ड करके भी रख सकते हैं। तो हमने मंगवा लिया है कि घर पे वो आराम से प्रैक्टिस कर सकेगी। कुछ नया बच्चों के को दे दें करने के लिए तो बच्चे बड़े उत्साह के साथ इसको करते हैं, तो इसीलिए हमने इसको ज़रूरी समझा मंगवाना। तो देखिए इस तरीके से यहाँ पे फिक्स हो जाता है, इस तरह से लॉक लगा हुआ है, बना हुआ है, लॉक हो जाता है एक दूसरे में, और साइड साइड में भी बंद है, बट आप इसको चाहें तो इस तरीके से ये खुल जाता है और जितना बड़ा चाहें आप इससे अटैच करके बड़ा बना सकते हैं। तो ये फोर पीसेस का है और मैं फोर पीसेस और भी मंगवाना चाह रही हूँ, चूँकि अभी जो है ये बहुत छोटा है, हम लोगों को आइडिया नहीं था, तो हम लोग सोच रहे हैं कि फोर पीसेज और मंगवा कर थोड़ी सा थोड़ा सा और बड़ा हो जाएगा तो इसे बहुत कंफर्टेबल होगा, चूँकि थोड़ी सी बड़ी हो रही है धीरे धीरे। यदि आपके पास छोटे बच्चे हैं तो आप, आप इसको दे सकते हैं। छः महीने से बड़े हो जाने के बाद बच्चे का गिरने का बड़ा डर रहता है, तो इस तरीके से अपने घर पे इसको ले आए। हम अपने बच्चों को बिल्कुल बाहर नहीं ले जा रहे हैं, बच्चों स्कूल नहीं जा रहे, तो घर पे इस तरीके से कुछ नए नए टॉयज़ वगैरह ला करके बच्चों को देने से बच्चे बहुत उत्साहित होते हैं, खुश हो जाते हैं और बहुत कुछ मन से करते हैं। तो हमने सोचा कि क्यों नहीं कुछ एक्टिविटीज़ किया जाए। टॉयज़ खरीद कर देने से अच्छा मुझे लगता है कि कोई एक्टिविटी करने वाली चीज़ें बच्चों को दी जाए, जैसे ड्राइंग की चीज़ें, एक्सरसाइज की चीज़। आप क्या सोचते हैं? मैं तो यही सोचती हूँ कि बच्चों को आप नए खिलौने, नए बुक्स, नए चीज़ें ला करके देते, बच्चे बहुत ही ज़ोर शोर के साथ उसमें लग जाते हैं और कुछ दिन तक उलझे हुए रहते। देखिए इस तरीके से ये फिक्स हो जाता है और चारों तरफ से दिया हुआ है कि आप इसको और भी ला करके अटैच कर सकते हैं साथ में। तो नीचे साइड जो होता है ये मैट का रफ होता है, जिससे आपका जो है टाइल्स में बिल्कुल फिसलता नहीं है। बहुत ही अच्छा लगा, बच्चों के लिए बहुत ही बेस्ट है ये। और यहाँ पे मैं पीहू की कुछ एरोबिक्स के स्टेप्स आपके साथ शेयर कर रही हूँ, बहुत ज़्यादा नहीं, बस मैंने कहा कि कुछ स्टेप्स दिखाओ कि तुम कैसे करोगी, तो वो वही कर रही है। देखिए लिफ्ट लिफ्ट कर रही है। तो इस तरीके से वो तो एरोबिक्स चैम्पियन है, स्टेट चैम्पियन है और वो नेशनल तक भी जा चुकी है, जैसा मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ अपने ब्लॉग्स में और आप देखते हैं। इसका पर्सनल ब्लॉग है, ब्लॉग है, चैनल है सॉरी, डांस विथ पीहू, आप वहाँ भी जाके चेक कर सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन में इसके लिंक डालूंगी चैनल के, तो आप ज़रूर जाएं और उसे वॉच करें। फ्रेंड्स यहाँ पे मैं फ़ोटो शेयर कर रही हूँ, ये मेरे पापा हैं जिनके साथ मैं और मेरे हस्बैंड, ये मेरे हस्बैंड मतलब मेरे ससुर जी, मेरे हस्बैंड मैं अपने पापा के साथ, और यहाँ पे मैं सासू माँ के साथ हूँ और मेरे हस्बैंड अपने पापा के साथ। तो ये है मेरे पापा मेरी पीहू बेटी के साथ, और ये हैं पीहू के पापा अपनी बेटी के साथ। तो आज मैं कुछ फ़ोटोज़ और वीडियो शेयर कर रही हूँ आपके साथ, तो I hope आप इंजॉय करेंगे। तो नसीब वाले होते हैं जिनके सर पर पिता का हाथ होता है, जिद पूरी हो जाती है सारी अगर पापा का साथ होता है। तो सही बात है, जिनके पापा जिनके सा, उनके साथ होते हैं तो उनका जीवन ही सफल हो जाता है। हमारे जीवन में उतना ही महत्व पापा का भी होता है जितना माँ का होता है। वे हमारी रोज़ाना की ज़रूरत को पूरा करने के लिए और हमें खुश रखने के लिए दिन और रात एक करके काम करते हैं। वे अपने बच्चों के लिए ज़रूरत की हर वो चीज़ लाते हैं जिनसे उन्हें खुशी मिले। पिता के लिए अपने बच्चों की खुशी ही उनका सुख होता है। वे अपने बच्चों की खुशी और सुख के लिए अपना सुख त्यागने को तैयार हो जाते हैं। तो ये मैं कोई बात नहीं बता रही हूँ, मैं अपना अनुभव शेयर कर रही हूँ। मेरे पापा हों या मेरे हस्बैंड के पापा या मेरे हस्बैंड हों, सभी पापा वर्ल्ड के बेस्ट पापा हैं।
तो फ्रेंड्स आपको आज का vlog कैसा लगा? I hope अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगा होगा तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको आज के vlog में क्या-क्या अच्छा लगा।
फ्रेंड्स, यदि आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मैं अच्छे अच्छे ब्लॉग आपके साथ शेयर करती रहूँगी। और हाँ, यदि मेरे ब्लॉग में कोई इसी तरीके का रिक्वेस्ट हो तो आप ज़रूर शेयर कीजिएगा। मैं रिक्वेस्टेड वीडियो भी शेयर करती हूँ, लेकिन मैं कंफर्टेबल होती हूँ तभी उस वीडियो को शेयर करती हूँ, तो इसका भी ध्यान रखें कि बहुत सोच समझ के मुझे रिक्वेस्ट कीजिएगा ताकि मैं उसको बहुत ही अच्छे तरीके से व्लॉग बनाकर आपके साथ शेयर करूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, आप मेरे व्लॉग से समझ ही गए होंगे कि मैं किस टाइप से व्लॉग बनाती हूँ, तो मेरे वीडियो को वॉच करें और फिर मिलती हूँ मैं नई वीडियो नए व्लॉग के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। Thanks for watching. One second, happy Father's Day to all of you. अपने पापा को बहुत सारा प्यार दें। मैं भी अपने पापा से बहुत प्यार करती हूँ, ठीक है। तो चलिए फिर मिलती हूँ मैं, तब तक के लिए bye bye. Thanks for watching.